नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सा पाम, एक रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए है। और सबसे पहले अगर आप हथेली को देखते हैं तो आपकी हथेली में इस प्रकार से एक दूसरे को काटती हुई, अगर मैं इसको ड्रॉ करूं तो इस प्रकार से, अब इससे अच्छी लाइनें भी हैं, ये अच्छे इसमें चिन्ह भी बन रहे हैं, लेकिन आप देखेंगे कि जहां तहां जो है रेखाएं काटती चली जा रही हैं। अब इसमें कितनी भी अच्छी लकीरें हों, कितने भी अच्छे चिन्ह बन रहे हों, लेकिन फ़ायदा क्या मिलता है? फ़ायदा उसका नेगेटिव मिलता है, इसका अच्छा फ़ायदा नहीं मिलता है। चाहे कितने भी मछली बन रही हो, वर्ग बन रहे हो, डमरू बन रहा हो, त्रिशूल बन रहा हो, ध्वज बन रहा हो, हाथी बन रहा हो, घोड़ा बन रहा हो, कुछ भी बन रहा हो, लेकिन अगर रेखाएं अच्छी हों, एक दूसरे को काट रही हो, तो भी इसका बहुत ज़्यादा नेगेटिव प्रभाव पड़ता है। ऐसा व्यक्ति हमेशा जो है परेशान रहता है। सबसे पहली बात, हमेशा बीमार रहता है, चाहे मन से हो चाहे तन से हो, क्योंकि ये व्यक्ति के जीवन में नेगेटिव ऊर्जा अपनी जड़ों को जमा चुकी होती है बड़ी मजबूती से, और लाख प्रयास करने पे भी ये नेगेटिव ऊर्जा व्यक्ति की हथेली से हटती नहीं है। अंदर अपने जड़ों को जमा चुकी होती है, अपना घर कर चुकी होती है और जीवन पर पूरा प्रभाव उसी का होता है। और सबसे पहला ये प्रभाव देते हैं आपके मन पर, आपके मस्तिष्क पे। कहीं ना कहीं उलझन में व्यक्ति रहता है ये, क्योंकि ये उलझन की स्थिति क्रिएट करती है, दुविधा में व्यक्ति को रखती है, कन्फ्यूजन में रखती है और व्यक्ति की जो निर्णय लेने की ताकत है उसको पूरी तरह से छीण करने की ये कोशिश करती है और कहीं ना कहीं इसका प्रभाव आप पर पड़ रहा है। दूसरा इसका जो प्रभाव है वो पड़ता है आपके स्वास्थ्य पे, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, उसमें बहुत ज़्यादा विकार आने बैठ जाते हैं।
तीसरा इसका जो प्रभाव पड़ता है आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ता है। आप आर्थिक रूप से कमज़ोर होने बैठ जाते हैं, बीमार होने बैठ जाते हैं, धन का सही से संचय नहीं कर पाते हैं, ठीक है ना, धन का मैनेजमेंट नहीं हो पाता है। चौथा इसका प्रभाव पड़ता है आपके रिश्तों पे, चाहे वो दाम्पत्य जीवन का रिश्ता हो, चाहे वो परिवार का रिश्ता हो, चाहे वो कुटुंब का रिश्ता हो, उन रिश्तों का जो चरम सुख है, उसका जो भोग है, उसके आगे परिस्थितियाँ खड़ी हो जाती है, आप उस प्रकार का भोग नहीं कर पाते उन सुखों का। कोई भी परिस्थिति है आके खड़ी हो जाएगी, लेकिन आपको उसका जो चरमोत्कर्ष सुख है, चरम सुख, वो नहीं भोग पाएंगे आप। और पांचवा और सबसे बड़ा इसका प्रभाव पड़ता है आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है, उस पर तीव्र। आपका जो सफलता का स्तर होना चाहिए था वो धीरे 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 क्या होने बैठ जाता है, नीचे की तरफ आने बैठ जाता है। ये सबसे बड़ी समस्या है जो सबसे तीव्र रूप में आपके जीवन को अपने आगोश में समा लेती है। इससे छुटकारा पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। लंबे तौर पर जो है कुछ उपाय करने से, कुछ क्रियाओं को करने से चीज़ें ठीक होने बैठ जाती हैं। तो क्या करेंगे इसके लिए? देखिएगा, दो तरह की चीज़ों को आपने करना है। एक तो आप मानसिक क्रिया करेंगे जिससे आपका मानसिक स्वास्थ्य ठीक हो, आप परेशान रहना कम हो जाए। दूसरा, आप क्या करेंगे, अपने जो शारीरिक परेशानी है, बीमार रहना, स्वास्थ्य को ठीक करेंगे। इसके लिए एक दिव्य योग ध्यान क्रिया, जिसका नाम ही दिव्य योग ध्यान है, एक प्रकार का प्राणायाम है, एक प्रकार का मेडिटेशन है, एक प्रकार की उस परमात्मा परमपिता परमेश्वर जो बुद्धि से परे है, जो आपके चित्त रूपी संसार को जागृत करता है, उस प्राणायाम को विधिवत तरीके से करना। कैसे करेंगे? सुबह के समय अगर उस प्रकार आप करें जब सूर्य उदयमान स्थिति में हो और बाहर आप खुली हवा में इस चीज़ को करें, एक कंबल का आसन बिछा के इस प्रकार का प्राणायाम करें जो मैं दे रहा हूँ। जब सूर्य बिल्कुल अरुणोदय की स्थिति आती है वहाँ से शुरू करें और सूर्योदय तक करें, तो ये शानदार स्थिति को पैदा करेगा। उस समय आपको करना है, ठीक है। और शाम के समय खाना खाने के एक या आधा घंटे पहले आपको ये दिव्य योग ध्यान क्रिया करनी है। कब तक करनी है? तीन महीने तक करनी है। दूसरा क्या करेंगे आप, एक वनस्पति स्नान है।
ठीक है ना, ये ग्यारह दिन तक होता है, इसमें एक द्रव्य तीन महीने तक डाला जाता है, ठीक है ना। तो ये वनस्पति स्नान की जो प्रक्रिया है वो आप ग्यारह दिनों तक करेंगे। अगर ये दोनों चीज़ें आपने विधिवत तरीके से करिया तो आपको जो दवाइयाँ शरीर में नहीं लग रही है, आपका बीमारी पकड़ में नहीं आ रही है, वो डॉक्टरी सलाह से और ये उपाय से आप दोनों चीज़ों को करते हैं तो जीवन आपका कांतिमय, सुखमय और शानदार अवस्था में उभर कर आएगा निश्चित तौर पे। अब दूसरी चीज़ें आप देखेंगे, आपका जो मणिबंध है ये धीरे धीरे इसको अगर हम बारीक उससे देखें तो रेखाओं का जाल बन रहा है। अब ये त्वचा भी है, क्योंकि जैसे जैसे उम्र बढ़ती है हमारी त्वचा जो है हमारे शरीर को छोड़ने बैठ जाती है। फिर भी ये आपका केतु का पर्वत बता रहा है कि जीवन में कोई ना कोई चिंता अभी ढाई से तीन साल तक बनी रहेगी और थोड़ा जीवन में संघर्ष भी रहेगा, चाहे स्वास्थ्य के मामले में हो, चाहे आरोग्य के मामले में हो, चाहे तंदुरुस्ती के मामले में हो या परिवार कुटुंब के मामले में हो। तो इन चीज़ों को पार पाने के लिए इन चीज़ों से आपको दिव्य योग ध्यान क्रिया करनी है। अब एक चीज़ देखिएगा आप, यहाँ पे आपकी ये सूर्य की रेखा है, लेकिन यहाँ से जाके एक रेखा इसको काट रही है, कुछ रेखाएं इसको यहाँ से भी डिस्टर्ब कर रही हैं और आपका सूर्य का पर्वत भी धीरे-धीरे दूषित होने के साथ-साथ क्या कर रहा है, पावर की भी इसमें कमी आ रही है, ये ऊर्जा सही से प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है। और देखिएगा जब ये इस प्रकार से होता है तो आपके जो शरीर के चक्र हैं वो इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में से हट जाते हैं, बिखराव की स्थिति को पैदा हो जाते हैं। और जब वो बिखराव की स्थिति में आते हैं तो उसका असर हमारे जीवन के तमाम आयामों पे पड़ने बैठ जाता है। ऐसे में आपका जो शारीरिक स्वास्थ्य है, आपकी जीवन की जो खुशहाली है, आपके जीवन का जो उत्साह है, आपकी जीवन की जो ऊर्जा है, वो बिखर जाती है, उनका सुख आपको प्राप्त नहीं होता है। शारीरिक स्वास्थ्य के मामले में विकार आते हैं, जो वास्तविक जीवन की खुशहाली है वो दूर जाने बैठ जाती है, जीवन का उत्साह मुरझाने बैठ जाता है, जीवन की ऊर्जा क्षीण होने बैठ जाती है और इन चीज़ों की आपको चिंता करनी पड़ती है, वो हमेशा साथ में नहीं रहती है। अब फिर भौतिक रूप से और चीज़ों पर भी इसका प्रभाव पड़ता है। ऐसे में एक तो आप आर्थिक रूप से कमज़ोर होने बैठ जाते हैं आप जो प्रयास कर रहे होते हैं उन प्रयासों में पूरी सफलता अर्जित नहीं हो पाती है। जो मेहनत आप करते हैं, जो परिश्रम आप करते हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको नहीं मिल पाता है, आप तक नहीं पहुँच पाता है। एक सहजता से, एक सरलता से रास्ता नहीं मिल पाता है। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, उस तरह से चीज़ें नहीं उभर पाती हैं, निखर के नहीं आ पाती हैं। अगर आप ऐसे में व्यापार की तरफ जाते हैं तो व्यापार में वो विस्तार, वो फैलाव, वो नाम, वो यश, वो व्यक्ति वो ब्रांड बनकर नहीं उभर पाता है जिसके लिए उसने सारा कुछ दांव पे लगा के व्यापार में गया था। ऐसी स्थिति में अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो आपको वो ग्रोथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए आपने अपने आप को खपा लिया हो। तो सारी चीज़ों को ठीक करने के लिए क्या करना चाहिए? एक दिव्य सूर्य क्रिया, ये वैदिक क्रिया है, वेदों और पुराणों से ली हुई क्रिया है, उपनिषदों से ली हुई क्रिया है। बड़ा शोध किया है हमने इस पे और हमारे ऋषि मुनियों ने इसको जो है सबसे ज़्यादा प्रभावशाली बताया है और आधुनिक विज्ञान भी इस चीज़ को हंड्रेड परसेंट मानता है, इस पे चलने की सलाह देता है। तो क्या करना चाहिए? एक दिव्य सूर्य क्रिया आपको उसी विधि से करना चाहिए जिस विधि से मैं दे रहा हूं। दिव्य सूर्य क्रिया जरूर करें। अगर आप वास्तव में दिव्य सूर्य क्रिया एक नियत समय से एक नियत समय तक करते हैं तो निश्चित ही धीरे धीरे आपके शरीर में जो चक्र उपस्थित हैं वो इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आ जाएंगे और उसका जो प्रभाव है वो आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ेगा। आपको दिखेगा प्रैक्टिकल रूप में। जहां आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होगी वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहजता से चलने बैठ जाएगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की वास्तविक खुशहाली हो, जीवन का उत्साह हो, जीवन की ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ बनी रहेंगी। तो दोनों भिन्न भिन्न चीज़ें हैं, मैं आपको दूंगा, बड़ा सरल और बड़ा सुंदर रहेगा, आप चिंता न करें। अब चलते हैं आपकी हथेली पे कुछ और चीज़ों पे। सीधी खड़ी है तो जीवन में लीडरशिप की क्वालिटी आपके अंदर अच्छी रहेगी और बनी हुई थी, ये भी दिखाई दे रहा है। कर्मशील पुरुष हैं आप, कर्म करने में कभी भी पीछे नहीं रहे हैं। अपनी तरफ जो भी काम किया है अपने तन और मन से किया है।
यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा भी बहुत अच्छी रही है, लेकिन जब जब शनि की स्थिति आई है जीवन में और आती भी जाएगी, तब तक जीवन में इसका प्रभाव गहरा और लंबा पड़ा है और आगे भी पड़ेगा। कितना पड़ेगा ये डिपेंड करता है आपके कर्माज के ऊपर। धन कमाने की ललक भी आगे और अच्छी रहेगी और धन के प्रबंधन में, कागजों के रख रखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में, ऐसी चीज़ों में जो है फायदा होगा। बुढ़ापे में आने वाले समय में धन के मामले में संघर्ष रह सकता है, तो थोड़ा सा जो है इस पे आपको ध्यान देना पड़ेगा। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी हुई है, सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी दिखाई दे रहा है। जल्दबाजी में लिया गया निर्णय कष्टकारी रहेगा, इसीलिए कभी भी जल्दबाजी में डिसीजन न लें। यहाँ पे अगर हम देखते हैं हृदय की रेखा देवगुरु बृहस्पति को टच करती हुई दिखाई दे रही है। निश्चित ही अगर हम देखें तो बृहस्पति का प्रभाव पड़ता हुआ यहाँ पे दिख रहा है। आगे चलकर ये दिखाई दे रहा है, अगर आप चीज़ों को ठीक से करते हैं, चाहे व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे कुछ और भी काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन निश्चित ही व्यतीत करेंगे। मस्तिष्क रेखा को कई रेखाएँ काट रही हैं तो मानसिक तनाव की स्थिति को भी जन्म दे रहा है। जीवन की रेखा चंद्रमा पे जा रही है तो अस्थिरता को जन्म देता हुआ ये दिखाई दे रहा है। करियर और धन की रेखा थोड़ा बेढंगे है तो धन और करियर के मामले में अस्थायित्व तो नहीं दिखाई दे रहा है। शुक्र का अगर हम पर्वत देखें तो शुक्र का पर्वत ज़्यादा फूला हुआ है। ऐसे में व्यक्ति किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सोच रहा होता है, चिंता भी कर रहा होता है, बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी अभाव की स्थिति की ओर जाता है। व्यक्ति का जीवन कहीं ना कहीं संकटों और कठिनाइयों के बीच गुजरता है। लाख प्रयास करने पर भी, सारे साधन होने के बावजूद भी जो सुख वास्तव में मिलना चाहिए उन सुखों में ये कमी देता है। अगर हम बात करें निम्न मंगल और उच्च मंगल, ये दोनों अच्छे हैं। अगर नेगेटिव ऊर्जा का प्रभाव खत्म हो जाता है तो पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव भी आपका बना रहेगा। इसका आगे जाके लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है। बृहस्पति का पर्वत बहुत अच्छा है आपका, आगे चलकर निश्चित रूप से जो है सम्मान की प्राप्ति होगी। शनि का अगर हम पर्वत दे, देखते हैं तो कभी-कभी बेवजह की चिंताएँ या कुछ ना कुछ वजहें पैदा हो रही जो तनाव की स्थिति को बता रहा है।
छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की इच्छा कुछ ज़्यादा रहेगी। बुध में अभी कटकटाव की स्थिति दिखाई दे रही है। अगर व्यापार कर व्यापार कर रहे होंगे थोड़ा संभल के चले, नहीं तो जो है व्यापार में हानि होने की संभावना भी रहेगी। चंद्रमा की स्थिति देखें, अनबैलेंस है, मन को गड़बड़ कर रखा है इसने, मानसिक परेशानी से ये ग्रसित करता हुआ दिखाई दे रहा है। शरीर का हार्मोनल सिस्टम भी खास नहीं दिख रहा है और इमोशनली भी थोड़ा परेशान हो सकते हैं, इसकी संभावनाओं को भी ये दिखा रहा है। कभी-कभी मन बेचैन हो सकता है, मन भटक सकता है, मन इमोशनली थोड़ा परेशान हो सकता है और आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है इस पे ये थोड़ा जोर दे सकता है, तो इसका ध्यान रखिएगा। कहीं ना कहीं नींद आने में भी दिक्कतों का आपको हल्के रूप में सामना करना पड़ सकता है, तो जहाँ तक हो सके जल का सेवन करें और खाना खाने के बाद अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो निश्चित रूप से आप जो है गुड़ का सेवन हमेशा करते जाएंगे, खासकर दिन के समय, तो आपके लिए बेहतरीन रहेगा। अगर मैं देखूं, मैंने वास्तव में एक एक चीज़ बहुत शानदार तरीके से आपको बता दिया है। उपाय भी मैं विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं। आप करने की कोशिश करेंगे तो निश्चित ही आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। देखिएगा, वीडियो में बहुत डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, जो मुख्य समस्याएं हैं उनको ठीक करने के लिए उपाय करना बहुत ज़रूरी है। ये आप उपाय करें, निश्चित ही आपको फ़ायदा होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।